Welcome students, welcome to Adda 24/7। मैं हर्ष आज आपका स्वागत करता हूं अपने इस क्लास में, अपने इस सेशन में। और ये सेशन हमारा ये कंटिन्यूअस सीरीज का एक और सेशन है जहां पे हम वन शॉट रिवीजन कर रहे हैं अपने बिजनेस के बड़े-बड़े टॉपिक्स का, बड़े-बड़े चैप्टर्स का, राइट। तो बिल्कुल कॉपी पेन लेके बैठ जाइए, तैयार हो जाइए। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं प्लानिंग, और आज हम लोग शुरू कर रहे हैं अपने फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट से। सबसे पहला फंक्शन, आज पूरा चैप्टर ये 40 टू 45 मिनट्स में खत्म करने की पूरी पूरी कोशिश यहाँ पे होगी। तो क्लास की शुरुआत करते हैं आज एक बहुत ही बेहतरीन से कोट से, और कोट में बच्चों ये लिखा हुआ है कि push yourself because no one else is going to do it for you. भाई अपने आप को आप मोटिवेट करिए, अपने आप को प्रोत्साहित करिए, क्योंकि ये काम आपके लिए और कोई करने नहीं आएगा। अगर मैं बात करता हूं आपके माँ बाप की या आपके भाई बहन की या आपके कुछ दोस्तों की, तो वो आपके लिए ये काम हो सकता है कर दें, आपको प्रोत्साहित कर दें, आपको डायरेक्शन दिखा दें, आपको दिशा दिखा दें एक। लेकिन अंततः लॉन्ग टर्म में भाई जिंदगी भर में, ठीक है, कोई भी आपके साथ जिंदगी भर नहीं रहेगा और आपको अपने आप को मोटिवेट करना पड़ेगा, आपको अपनी गाड़ी खुद चलानी पड़ेगी, आपकी गाड़ी का कोई भी ड्राइवर नहीं हो सकता है, ठीक है ना। तो भाई पुश योरसेल्फ, आपको आपको खुद अपने आप को आगे की तरफ मोटिवेट करना है, आगे की तरफ बढ़ाना है, because no one no one else is going to do it for you, क्योंकि ये काम आपके लिए और कोई नहीं करने वाला है। तो फटाफट से आ जाते हैं अपने आज के टॉपिक पे। टॉपिक का नाम प्लानिंग है, ठीक है ना। प्लानिंग, सबसे पहले प्लानिंग का इंट्रोडक्शन दे देता हूं कि भाई प्लानिंग बिल्कुल फंडामेंटल और बिल्कुल बेसिक फंक्शन है मैनेजमेंट का। जब भी हम मैनेजमेंट के फंक्शंस के बारे में बात करते हैं तो हम प्लानिंग से शुरू करते हैं, और प्लानिंग के बाद planning, organising, staffing, directing and controlling, ये पांच फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट हमें देखने को मिलते हैं, POSDC। और एक और फंक्शन कभी-कभी हम पढ़ लेते हैं, उसका नाम है कोऑर्डिनेशन, कि मतलब भाई सी टू, सी वन कौन हो गया कंट्रोलिंग, और सी टू कौन सा हो गया कोऑर्डिनेशन। तो शुरू करते हैं अपने प्लानिंग से। देखो यार, प्लानिंग बिल्कुल फंडामेंटल फंक्शन है। प्लान बनाना सिर्फ मैनेजमेंट में या सिर्फ बिजनेस स्टडीज में नहीं पढ़ते हैं, ठीक है यार। आप अपने रोज की लाइफ में प्लान बनाते हो। आप कल सुबह उठ के क्या पढ़ोगे, ये आप आज रात में सोच के सोते हो या नहीं सोते हो? बिल्कुल सोते हो, ठीक है। कल आपके घर में क्या खाना बनेगा उसकी मतलब उसका इंतजाम आपको आज करना पड़ता है या नहीं करना पड़ता है? करना पड़ता है। भाई कल मेरे यहाँ पर्टिकुलर कोई डिश बनेगी तो उसके लिए जो इंग्रेडिएंट है वो मुझे आज ही लाके रखने पड़ेंगे ना, ठीक है। तो बच्चों मेरे कहने का मतलब ये मतलब ये है कि एग्जाम्पल देने का मकसद ये है कि आप ये समझ पाए कि प्लानिंग बिल्कुल रियल रियल लाइफ इंप्लीमेंटेशन है प्लानिंग की। ऐसा नहीं है कि प्लानिंग सिर्फ किताबों में ही हम पढ़ते हैं, सिर्फ बिजनेस स्टडीज में ही हम पढ़ते हैं। प्लानिंग आए दिन आप रोजमर्रा की लाइफ में प्लानिंग करते हो। जैसे मैं प्लानिंग करता हूं कि भाई आपके लिए कैसे एकदम best lecture, best content business studies का पहुंचाया जाए, समझ रहे हो आप। तो मैं भी रोज के रोज प्लानिंग करता हूं, रोज के रोज उस प्लानिंग को, अच्छा सिर्फ प्लान नहीं बनाता हूं, एग्जीक्यूट करने की पूरी पूरी कोशिश करता हूं। मतलब कि यहां पे आपको सिर्फ प्लान नहीं बनाना है, आपको प्लान ऐसा बनाना है कि वो एग्जीक्यूट करने वाला हो, कोई इंसान हो जो उसको एग्जीक्यूट कर ले जाए, राइट। तो भाई planning is the function of management that involves setting objective. आपको सबसे पहले क्या करना है बच्चों, आपको ऑब्जेक्टिव को सेट करना है, फिर आपको एक कोर्स ऑफ एक्शन पता करना है। कोर्स ऑफ एक्शन मतलब कि आपको नंबर ऑफ एक्शंस परफॉर्म करने हैं। कोर्स ऑफ एक्शन क्या होगा, मतलब किस तरीके से अपने ऑब्जेक्टिव तक पहुंचा जाए, ठीक है। For achieving those objective planning requires that managers to be aware of environmental condition. अच्छा एक बात और, एक बात और, हम मैंने ये सोचा कि कल घर में मेरे बनेगी मटर पनीर की सब्जी। भाई मटर सर्दी का सीजन ही नहीं है, गर्मी का सीजन है, तो मटर है ही नहीं। अब मेरी प्लानिंग हो सकता है खराब हो जाए। अब आप में से कुछ बच्चे कहेंगे सर तो क्या हुआ, रेडी वो जो पैकेट वाली आती है वो खरीद लेंगे। ठीक है पैकेट वाली खरीद लेंगे, लेकिन कभी कभी हरी सब्जी खाने का मन होता है। अब बताओ क्या करें, अब तो कोई चांस नहीं बचा ना। तो कहने का मेरा मतलब यही है बच्चों कि प्लानिंग करने से पहले या प्लानिंग करते हुए आपको एनवायरमेंटल कंडीशंस का भी ध्यान देना पड़ेगा। एनवायरमेंट, बिजनेस एनवायरमेंट, ठीक है, उसको आपको ध्यान देना पड़ेगा कि भैया एनवायरमेंट हमारा डायनेमिक है, एवर चेंजिंग है, तो एनवायरमेंट के हिसाब से हम अपना प्लान बनाएंगे और बेस्ट पॉसिबल प्लान बना पाएंगे, ठीक है ना। तो ये और फ्यूचर कंडीशंस को भी ध्यान में रखना पड़ेगा ताकि कंपनी क्या है, कंपनी उन फ्यूचर कंडीशंस को फोरकास्ट कर सके और उनसे जूझ सके, उनको झेल सके। बिल्कुल ऐसा ना हो कि फ्यूचर कंडीशंस अगर खराब हो गई तो कंपनी ने भी अपने हाथ खड़े कर दिए। प्लान ऐसा होना चाहिए जो फुल प्रूफ हो, ठीक है। अब आते हैं बच्चों फीचर्स ऑफ प्लानिंग में। सबसे पहला प्लानिंग का क्या फीचर है? सबसे पहला फीचर है प्लानिंग का अचीविंग ऑब्जेक्टिव। भाई अचीविंग ऑब्जेक्टिव मतलब आप समझ रहे होगे ऑब्जेक्टिव को अचीव करना है चाहे कुछ भी हो जाए। ऑब्जेक्टिव क्या है? हो सकता है आपका ऑब्जेक्टिव हो सर्वाइवल, हो सकता है आपका ऑब्जेक्टिव हो प्रॉफिट, और हो सकता है आपका ऑब्जेक्टिव हो ग्रोथ। कि किसी भी कंपनी का सबसे पहला और जो है ऑब्जेक्टिव क्या होता है? सर्वाइवल, कि वो कंपनी मार्केट में रहे। फिर उसका अगला ऑब्जेक्टिव होता है प्रॉफिट, कि अब मार्केट में है, अब उसको पैसे कमाने हैं, ज्यादा से ज्यादा पैसे कमाने हैं। और थर्ड क्या है? ग्रोथ। आज वो एक शहर में है, कल वो पूरे राज्य में हो जाए, कल वो पूरे राज्य में हो गई तो अब वो पूरे देश में फैल जाए, अब वो पूरे देश में फैल गई तो अब वो पूरी दुनिया में फैल जाए, ठीक है। जैसे बड़ी बड़ी कंपनीज हैं यार, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, ये सारी कंपनीज हैं, ठीक है ना। तो इनके ऑब्जेक्टिव्स अलग अलग हो सकते हैं और ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने का प्राइमरी मोटिव हमारे प्लानिंग का है। दूसरा, primary function of management. Management का बिल्कुल नया नया फंक्शन है ये, बिल्कुल पहला पहला सा फंक्शन है, तो उसमें ये प्राइमरी है बेटा। तीसरा पॉइंट है planning is pervasive. Planning is pervasive का मतलब यह है कि planning can be seen at all levels of management, चाहे टॉप लेवल मैनेजमेंट हो, चाहे मिडिल लेवल मैनेजमेंट हो और चाहे लोअर लेवल मैनेजमेंट हो, चाहे कोई भी मैनेजमेंट हो, प्लानिंग हर जगह देखने को मिलती है, ठीक है ना। प्लानिंग कोई ऐसा नहीं है कि कोई पर्टिकुलर इंसान ही प्लान बनाएगा, हर इंसान ऑर्गेनाइजेशन के बेहतरी के लिए, ऑर्गेनाइजेशन के अच्छे के लिए प्लान बनाता है, ठीक है ना। चौथा फंक्शन क्या है, प्लानिंग इज कंटिन्यूअस. भैया प्लानिंग चलती रहती है, प्लानिंग कभी बंद नहीं होती है। हम हम कल क्या खाएंगे ये प्लानिंग करनी है, परसों क्या खाएंगे ये भी प्लानिंग करनी है, नरसों क्या खाएंगे, तरसों क्या खाएंगे, मतलब भाई प्लानिंग तो करनी है ना, ठीक है भाई। प्लानिंग तो आपको करनी पड़ेगी भाई। कल की प्लानिंग आज करोगे, परसों की प्लानिंग कल करोगे, नरसों की प्लानिंग परसों करोगे। कहने का मतलब है कि नेक्स्ट डे की प्लानिंग हमको बिफोर द डे, एक दिन से पहले हमको करनी पड़ेगी। तो ऑर्गेनाइजेशन की प्लानिंग कभी खत्म नहीं होती है। अब ऑर्गेनाइजेशन की प्लानिंग हमेशा चलती रहती है, एग्जीक्यूशन हमेशा चलता रहता है बच्चों। फिर आता है बच्चों प्लानिंग इज फ्यूचरिस्टिक. अब ये प्लानिंग इज फ्यूचरिस्टिक की चिड़िया का नाम है भैया, फ्यूचर देख रही है ना। मैं क्या कह रहा हूं, मैं अगले, मान लो मैं ट्वेल्थ में हूं, तो मैं प्लान कर रहा हूं कि यार मैं अगले पांच साल में पढ़ लिख के एक बहुत अच्छी सी जॉब पकड़ लूंगा। बिल्कुल मैं ट्वेल्थ में हूं और मैं सोच रहा हूं कि मैं जॉब पकड़ लूंगा। अब उस जॉब को पकड़ने के लिए क्या करना पड़ेगा, उस जॉब को पकड़ने के लिए इंटरव्यू देना पड़ेगा। इंटरव्यू देने के लिए क्या करना पड़ेगा, इंटरव्यू देने के लिए मेरे को पोस्ट ग्रेजुएट करना पड़ेगा। पोस्ट ग्रेजुएट करने के लिए मुझे ग्रेजुएशन करना पड़ेगा। ग्रेजुएशन करने के लिए मुझे सीयूईटी का पेपर देना पड़ेगा और सीयूईटी का पेपर देने के लिए मुझे बोर्ड्स में अच्छे नंबर लाने पड़ेंगे। देख रहे हो कितना लॉन्ग टर्म प्लान बन गया। Boards, CUET, UG, PG, interview, company में अप्लाई, देन जाके मैं नौकरी कर पाऊंगा। तो ये मेरा क्या है, ये मेरा मेरी लाइफ के लिए लॉन्ग टर्म प्लान है। तो मतलब प्लानिंग इज फ्यूचरिस्टिक, मैं अपना फ्यूचर प्लान कर रहा हूं, समझ रहे हैं, ये पॉइंट है। फिर आता है बच्चों प्लानिंग इन्वॉल्व्स डिसीजन मेकिंग। भैया प्लानिंग में फैसले लेने पड़ते हैं कठोर, ठीक, और कठोर फैसले आप जब लोगे, ठीक है ना, तो आप अच्छे से ऑर्गेनाइजेशन को रन करा पाओगे। अगर आप क्रूशियल फैसले बड़ी जल्दी जल्दी लेने में माहिर हो तो कहीं ना कहीं आपको कठोर और जो है लेंदी फैसले लेने पड़ेंगे, लेंदी डिसीजंस लेने पड़ेंगे, वो भी कम समय में, बिना समय गवाए, ठीक है। फिर आता है बच्चों प्लानिंग इज मेंटल एक्सरसाइज. भैया प्लानिंग क्या है, एक दिमाग का खेल है। ये नहीं कि दौड़ लिए जाके एक खेत में तो प्लानिंग हो जाएगी, नहीं, आपको बैठ के सोचना पड़ेगा, आपको राय लेनी पड़ेगी, आपको एक्सपर्ट्स को पूछना पड़ेगा, आपको अपने दोस्तों को, रिलेटिव्स को, अपने एम्प्लॉयज को, है ना, फंक्शनल फोरमैन को, किसी को छोड़ना नहीं है, सबसे राय लेनी पड़ेगी प्लानिंग एक बड़ा प्लान बनाने से पहले, ठीक है।
तो बच्चों I hope कि प्लानिंग एंड इंट्रोडक्शन आपको समझ में आ गया होगा। फटाफट से देख लेते हैं इंपॉर्टेंस ऑफ प्लानिंग। तो भाई planning provides direction, planning provides direction. Planning एक दिशा दिखाती है, एक डायरेक्शन दिखाती है कि किस दिशा में मेरे को आगे बढ़ना है। मैंने क्या बताया, मेरा ऑब्जेक्टिव क्या है, अच्छी नौकरी पाना। दिशा क्या है, यूजी, पीजी, CUET, अच्छा कॉलेज। ये मेरी दिशा है, ये मेरी डायरेक्शन है जिस डायरेक्शन पे मैं चलूंगा। तो प्लानिंग प्रोवाइड्स बच्चों डायरेक्शन। फिर आता है बच्चों planning reduces risk of uncertainty. देखो अगर हम ये नहीं सोचेंगे कि कल हम क्या पढ़ने वाले हैं, देखो मैं हमेशा बच्चों को ये कहता हूं कि बच्चों आप कल क्या पढ़ने वाले हो या आज रात में सोने से पहले सोच के सो, ठीक है। इससे क्या होगा, जब आप सुबह उठोगे, जब अगली, जब अगली सुबह आएगी, जब अगला दिन आएगा और आप अर्ली मॉर्निंग सुबह उठोगे ना, तो आपका ये समय जो बच जाएगा जो आप सोचने में लगा देते हो, ठीक है। हम उठते हैं और आधे घंटे तो यही सोचते रहते हैं क्या पढ़ें क्या पढ़ें, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, सब तो हमको आता ही है। ऐसी भी फील कभी कभी आती है कि भैया हमको सब आता है। तो अगर आप रात में सोने से पहले सोच के सोगे कि मुझे कल क्या पढ़ना है ना, तो आपका टाइम बचेगा और आपका बिल्कुल मन लगेगा पढ़ाई करने में, क्योंकि आप सोच के ही वही सोए हो। खैर, तो इससे क्या हो रहा है, अनसर्टेनिटी का रिस्क थोड़ा कम हो जा रहा है। अनसर्टेनिटी क्या होती है भाई, ऐसी चीजें जिनका होना फिक्स हो वो होती है सर्टेन, मतलब सर्टेनिटी, और ऐसी चीजें जिनका होना फिक्स ना हो बच्चों उन्हें कहते हैं अनसर्टेन या अनसर्टेनिटी। ऐसी सिचुएशन जो कभी भी आ सकती है, अनसर्टेनिटी। तो planning reduces risk of uncertainty, कि अगर आप प्लान करके रखते हो तो आप अनसर्टेनिटी का रिस्क थोड़ा कम कर सकते हो। Planning reduces overlapping and wasteful activities, क्योंकि आप प्लान कर लोगे तो आप एक ही एक्टिविटी को बार बार नहीं करोगे, ठीक है, और आप ऐसी एक्टिविटी करोगे जो आपके बिजनेस के लिए इंपॉर्टेंट हो, ऐसी एक्टिविटी में हाथ नहीं डालोगे जो वेस्ट हो, समझ रहे हो, इंपॉर्टेंट चीजों पे फोकस करोगे। अगला क्या आता है, अगला आता है बच्चों प्लानिंग फैसिलिटेट डिसीजन मेकिंग। अभी बताया फीचर्स में लिखा हुआ है कि प्लानिंग डिसीजन मेकिंग को फैसिलिटेट करता है, डिसीजन लोग बना पाते हैं प्लानिंग करने के बाद। और फिर आता है बच्चों planning establishes standards for controlling, ठीक है भाई, प्लानिंग जो है, जब आप प्लानिंग में स्टैंडर्ड बनाओगे ना तभी तो कंट्रोलिंग में आप उन स्टैंडर्ड्स को चेक कर पाओगे, ठीक है भाई। देखो कंट्रोलिंग में आपको पढ़ाया जाएगा, लेकिन एक छोटा सा ओवरव्यू दे देता हूं। देखो आप प्लान बनाते हो, ऑर्गेनाइज ऑर्गेनाइजिंग में आप रिसोर्सेज को ऑर्गेनाइज करते हो, इकट्ठा करते हो, स्टाफिंग में लोगों को भर्ती करते हो, डायरेक्टिंग में उनको दिशा दिखाते हो कि आपको किस तरफ जाना है, और कंट्रोलिंग में यह चेक करते हो कि जो आपने प्लानिंग में प्लान बनाए थे वो सही तरीके से फॉलो हुए या नहीं। अब दो तरीके की बातें होंगी, या तो प्लान फॉलो हुए होंगे, या तो प्लान पे काम हुआ होगा और आपको ऑब्जेक्टिव अचीव हो गया होगा, या तो ऑब्जेक्टिव अचीव नहीं हुआ होगा। अब पहला केस, अगर ऑब्जेक्टिव अचीव हो गया है तब तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर ऑब्जेक्टिव अचीव नहीं हुआ है तो आपको यह देखना है कि क्यों अचीव नहीं हुआ है, और जब यह पता लग जाए कि क्यों अचीव नहीं हुआ है तो आपको यह देखना है कि क्यों अचीव नहीं हुआ और अब मैं आगे ये गलती ना, ना दोहराऊं, अपनी गलती को सुधार लूं, ये आपको इंश्योर करना पड़ेगा। मतलब कि करेक्टिव एक्शन लेना पड़ेगा। डेविएशंस को एनालाइज करने के बाद आपको करेक्टिव एक्शन लेना पड़ेगा। तो कंट्रोलिंग में अगर आपको स्टैंडर्ड को चेक करना है तो प्लानिंग में आपको स्टैंडर्ड बनाना पड़ेगा। यही ये पॉइंट कहता है इंपॉर्टेंस ऑफ प्लानिंग, कि planning establishes standards for controlling. ठीक है बच्चों, तो I hope कि यहां तक आपको समझ में तो आ ही गया होगा कि इंपॉर्टेंस ऑफ प्लानिंग क्या है। ठीक, फिर आते हैं भाई लिमिटेशंस ऑफ प्लानिंग। अब ये लिमिटेशंस ऑफ प्लानिंग, यार जिस चीज के एक सिक्के के दो पहलू, एक हेड एक टेल्स, ठीक है, चित और पट, तो हर बार चित नहीं हो सकती है, इंपॉर्टेंस है तो लिमिटेशंस भी होंगी, समझ रहे हो? ठीक है, तो लिमिटेशंस पे देखते हैं भाई। प्लानिंग क्रिएट्स रिजिडिटी। देखो क्या होता है ना बच्चों, जब आप पहले से प्लान बना के बैठ जाते हो ना तो आपका कभी-कभी रिजिड हो जाता है। रिजिड मतलब समझ रहे हो, कभी-कभी आपकी चीजें फिक्स्ड हो जाती हैं। क्या हो जाती हैं? आपकी चीजें फिक्स्ड हो जाती हैं, रिजिड हो जाती हैं। मतलब कि अगर एनवायरनमेंट चेंज हुआ, अगर एनवायरनमेंट चेंज हुआ तो आपकी प्लानिंग क्योंकि बड़ी फिक्स है तो आपकी सिचुएशन थोड़ी आपकी सिचुएशन रिजिड हो जाएगी, आप अपने प्लान्स को बदल नहीं पाओगे, आप उनको चेंज नहीं कर पाओगे। दूसरा क्या है, planning does not work in a dynamic environment. भैया ये बात समझ लो, जहां पे एनवायरनमेंट बहुत तेजी से बदलता है। अच्छा, एनवायरनमेंट का क्या मतलब, बारिश हो जाती है? नहीं, एनवायरनमेंट का मतलब बच्चों ये है कि बिजनेस एनवायरनमेंट। अब बच्चे बच्चों के मन में ये आएगा कि सर बिजनेस एनवायरनमेंट क्या होता है, तो थोड़ा बहुत ब्रीफ एक इंट्रोडक्शन दे देता हूं। बिजनेस एनवायरनमेंट अभी पहले ही अभी अभी पास्ट क्लासेस में मैंने पढ़ाया हुआ है। बिजनेस एनवायरनमेंट वो फैक्टर होते हैं जो बिजनेस को अफेक्ट करते हैं। वो फैक्टर्स इंटरनली भी हो सकते हैं और वो फैक्टर्स एक्सटर्नली भी हो सकते हैं, समझ गए? वो फैक्टर्स बच्चों इंटरनली भी हो सकते हैं और एक्सटर्नली भी हो सकते हैं। तो वो फैक्टर्स को कहते हैं हम लोग बिजनेस एनवायरनमेंट। और ऐसा बिजनेस जहां पे एनवायरनमेंट बहुत तेजी से बदले, वहां पे प्लानिंग आपकी ध्वस्त हो जाती है, प्लानिंग धाराशाही हो जाती है, प्लानिंग किसी काम की नहीं रहती है, किसी मतलब की नहीं रहती है। फिर आते हैं बच्चों प्लानिंग रिड्यूसेस क्रिएटिविटी। ऑब्वियस सी बात है, जब हर चीज लिख लोगे, जब हर चीज पढ़ लोगे, हर चीज पहले से सोच लोगे, तो क्रिएटिविटी तो गई। क्रिएटिविटी तो तब आती है ना जब आप सोचते हो, और जब सोचोगे ही नहीं क्योंकि प्लान तो आपने पहले ही बना रखा है, तो भैया क्रिएटिविटी थोड़ी कम हो जाती है। फिर आते हैं बच्चों प्लानिंग इन्वॉल्व्स ह्यूज कॉस्ट। पैसा ज्यादा लगता है भैया, प्लान बनाओ, कंट्रोलिंग में प्लान को चेक करो, स्टैंडर्डाइजेशन करो, ये करो वो करो, तो प्लानिंग में पैसा थोड़ा ज्यादा लगता है। फिर आता है बच्चों planning is a time consuming process. Planning में समय भी बहुत लगता है, दुनिया भर की चीजों को देखो, एक्सपर्ट्स को देखो, प्लानिंग करो, फिर पता चला प्लानिंग गलत हो गई तो दोबारा प्लान बनाओ, दोबारा इंप्लीमेंट करो, बड़ी लेथन वाला काम है। तो planning is a time consuming process.
ये हो गया। Planning does not guarantee success, ये तो यार है ही है। देखो प्लानिंग से सक्सेस, सफलता मिल जाए, ये गारंटी नहीं है। मैंने सोचा है कि मैं पांच साल बाद जब पढ़ के निकलूंगा तो बहुत अच्छी नौकरी करूंगा, तो मैं मेहनत कर सकता हूं, लेकिन सफलता की गारंटी मुझे मेरे प्लान नहीं दे सकते हैं, क्योंकि कल मेरी लाइफ में क्या हो जाए ये मुझे खुद नहीं पता है, ठीक है। और लाइफ, अगर मैं बात करता हूं बच्चों जिंदगी की, तो जिंदगी प्लान के हिसाब से नहीं चलती है। आप लाख प्लानिंग कर लीजिए, लाख प्लानिंग कर लीजिए कि मैं यहां चला जाऊंगा, मैं वहां चला जाऊंगा, लेकिन कुछ ना कुछ ऐसा हो जाएगा, कुछ ना कुछ ऐसा परिवर्तित हो जाएगा कि आपके वो सारे प्लान ध्वस्त हो जाएंगे। तो लाइफ में कभी भी प्लान मत करिए, लाइफ में जो आपसे हो पाए, जो बेटर हो आपके लिए, सिर्फ वो करिए। और प्लान करिए भी तो साल दो साल की प्लानिंग करिए, इतनी लंबी लंबी प्लानिंग मत करिए कि 40 साल के हो जाएंगे तो फरारी खरीद लेंगे, 50 साल के हो जाएंगे तो लंदन जाके घूम के आएंगे, वो तब की तब देखी जाएगी। पहले अभी बताओ, पहले अभी बताओ कितनी पढ़ाई की, तो अभी का प्लान बनाइए। लॉन्ग टर्म प्लान बेकार है अगर लाइफ की बात की जाए तो। ये हो गया भैया लिमिटेशंस ऑफ प्लानिंग, कि भैया लिमिटेशंस ऑफ प्लानिंग में क्या है कि प्लानिंग में पैसा ज्यादा लगता है, प्लानिंग टाइम कंज्यूमिंग है, प्लानिंग सक्सेस की गारंटी नहीं देती और प्लानिंग डायनामिक एनवायरनमेंट में भी काम नहीं करती है। अच्छा, ये आ गया भैया बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है प्लानिंग की प्रोसेस। और ये प्लानिंग की प्रोसेस CUET के एमसीक्यू में पूछी जाएगी, ये आप 100% श्योर मानिए। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, ठीक है, मैं ऐसा इस वजह से कह रहा हूं क्योंकि प्रोसेस वगैरह एमसीक्यू में बहुत बार पूछे जाते हैं। तो चाहे प्रोसेस ऑर्गेनाइजिंग का हो, चाहे प्लानिंग का हो, चाहे आपका कम्युनिकेशन का प्रोसेस हो, चाहे कंट्रोलिंग का प्रोसेस हो, वो आपको अच्छे से पढ़ के जाना है, ठीक है। चलो अब सबसे पहला आपको अपने स्क्रीन पे दिख रहा होगा, यहां पे देखो बच्चों, सबसे पहला प्लानिंग का प्रोसेस है सेटिंग ऑब्जेक्टिव। सबसे पहला स्टेप क्या है, आपको ऑब्जेक्टिव निर्धारित करने होंगे, आपको ऑब्जेक्टिव को सेट करना होगा, ठीक है, कि मेरा क्या ऑब्जेक्टिव है, मैं अगले पांच साल में कहां जाना चाहता हूं, ठीक है, मुझे बिजनेस करना है, मुझे डांस करना है, सिंगिंग करनी है, स्विमर बनना है, गिटार बजाना है, क्या करना है, डिसाइड तो कर लो यार, ठीक है। चलो फटाफट से डिसाइड हो गया। तो भैया डिसाइड कर दिया कि मुझे मुझे क्या करना है, मुझे CUET का पेपर क्रैक करना है, मुझे एक अच्छे यूनिवर्सिटी, अच्छे कॉलेज में एडमिशन लेना है, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो भैया ऑब्जेक्टिव मेरा बन गया। डेवलपिंग प्रीमाइसिस, अब मैं क्या करूंगा, अब मैं अपने रिसोर्सेज को इकट्ठा करना शुरू करूंगा। मेरे पास क्या क्या है जरा देख लेते हैं। मेरे पास अड्डा 24/7 का सब्सक्रिप्शन है, नहीं है तो मैंने खरीद लिया। फिर मैंने क्या किया, मैंने मैं एक मोबाइल फ़ोन ले लिया, मैंने मोबाइल फ़ोन लेने के बाद मैंने एक ईयरफोन ले लिया, ठीक है। और मैंने अपने कमरे में सब, मैंने अपने घर में सबसे बोल दिया कि भैया जब क्लास व्लास मेरी चला करे तो थोड़ा शांत रहा करो, ठीक है ना, ताकि मुझे डिस्टर्बेंस ना हो। तो ये सब मैंने क्या किया, मैंने जुगाड़ कर लिया। डेवलपिंग प्रोमाइसिस का मतलब क्या है, आपको क्या करना है, आपको करना है जुगाड़।
अब पता नहीं यार जुगाड़ मैंने सही लिखा है जहां तक है, ठीक है, तो आपको जुगाड़ करना है। फिर आते हैं आइडेंटिफाइंग अल्टरनेटिव्स। अब आपको ये देखना है कि भाई अब जैसे मान लो कोई बच्चा है तो वो सोचेगा किस किताब से पढ़ूं, इस किताब से पढ़ूं कि उस किताब से पढ़ूं, तो आपको अल्टरनेटिव देखने होंगे। तो मान लीजिए कि बुक ए, बुक बी और बुक सी। बुक ए वो बुक है जो आपको अड्डा से मिल गई है, ठीक है, मान लेते हैं। फिर आते हैं इवैल्यूएटिंग अल्टरनेटिव। अब आप इन तीनों किताबों को थोड़ा इवैल्यूएट करोगे, क्या करोगे, इवैल्यूएट करोगे। आप इन तीनों किताबों को समझोगे, पढ़ोगे, इनका इंडेक्स देखोगे, तो आप इवैल्यूएट कर रहे हो ना, ठीक है। फिर आते हैं सेलेक्टिंग फ्रॉम अल्टरनेटिव। अब आप उसमें से अड्डा 24/7 वाली जो बुक ए है वो आप चुन लोगे, ठीक। अब ये सिर्फ एग्जाम्पल दे रहा हूं, ठीक है ना, ये उदाहरण है, ठीक है, कि भाई अल्टरनेटिव, एक अल्टरनेटिव में से आपने तीन अल्टरनेटिव में से आपने एक अल्टरनेटिव को सेलेक्ट कर लिया। फिर आप अपने प्लान को इंप्लीमेंट कर दोगे, अपने प्लान को आप इंप्लीमेंट कर दोगे, सारे अपने शस्त्र और अस्त्र निकाल के उनका इस्तेमाल करने लगोगे। और उसके बाद follow up action. Follow up action का मतलब क्या है बच्चों, कि आपका जब प्लान एक बार बन जाएगा ना, फिर आप अपने आप से पूछते रहना कि मैंने आज की पढ़ाई की या नहीं की, जो मैंने सोचा था वो मैं अचीव कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा। फॉलो अप एक्शन का मतलब ये होता है कि जो मैनेजर आपका प्लान बना रहा है वो ये देखता रहे, वो ये देखता रहे कि मेरा प्लान सक्सेसफुली इंप्लीमेंट हुआ या नहीं हुआ। तो ये हो गया भाई आपके प्लानिंग के प्रोसेस, ठीक है बच्चों। ये आप प्रोसेस देख सकते हैं, आप इसको नोट कर सकते हो। सेटिंग ऑब्जेक्टिव, आपने ऑब्जेक्टिव सेट कर लिया। डेवलपिंग प्रीमाइसिस आपने आ, देख लिया, मेरे पास मोबाइल फोन है, सब्सक्रिप्शन खरीदने के लिए पैसे हैं, ऐसा जो भी है। फिर आपने आइडेंटिफाइंग अल्टरनेटिव्स, आपने आइडेंटिफाई अल्टरनेटिव ढूंढ लिए कि ए बुक से पढ़ेंगे, बी से पढ़ेंगे, सी से पढ़ेंगे। फिर आपने तीनों अल्टरनेटिव को इवेल्युएट कर लिया, समझ लिया, फिर आपने सेलेक्ट कर लिया, फिर आपने इंप्लीमेंट कर दिया अपना प्लान, और फिर आपने फॉलो अप एक्शन, आप बार बार पूछताछ भी करेंगे, ठीक है भाई। तो ये हो गया बच्चों आपका प्लानिंग का प्रोसेस। फटाफट से आ जाते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, जो कि है टाइप्स ऑफ प्लान। देखो पूरा चैप्टर खत्म करने का टारगेट लेके चल रहे हैं, पूरा चैप्टर खत्म करने का टारगेट लेके हम लोग चल रहे हैं कि भाई 40 टू 45 मिनट्स में ये चैप्टर आपका पूरा खत्म हो जाए। चलो बच्चों देखो टाइप्स ऑफ प्लान्स, ठीक है। तो भाई प्लान जो है वो दो तरीके का होता है, ठीक है ना। प्लान जो आपका है वो दो तरीके का होता है, एक होता है आपका स्टैंडिंग प्लान और एक होता है आपका सिंगल यूज्ड प्लान।
बच्चों ऐसे प्लान जो हम एक बार बना देते हैं और वो लंबे समय तक मैनेजर्स को गाइड करते रहते हैं, लंबे समय तक चलते रहते हैं, उनकी लाइफ जरा लंबी है, उनको कहते हैं स्टैंडिंग प्लान। और ऐसे प्लान जो हम हर प्रॉब्लम के लिए अलग अलग बनाते हैं उनको कहते हैं सिंगल यूज्ड प्लान। समझ गए बात? ऐसे प्लान जो हम एक बार बनाते हैं और वो लंबे समय तक चलते रहते हैं वो होते हैं स्टैंडिंग प्लान। और ऐसे प्लान जो हर प्रॉब्लम के लिए अलग अलग होते हैं उनको कहते हैं सिंगल यूज्ड प्लान। जैसे कि यूज एंड थ्रो पेन, एक पेन खरीदा, यूज किया, लिखो फेंको, लिखो फेंको कलम, है ना, समझ गए। देखो यहां पे लिखा हुआ है स्टैंडिंग और रिपीटेडली यूज यूज्ड प्लान का क्या मतलब है। देखो these plans are formulated once, ये प्लान एक बार बनाए जाते हैं, and they are repeatedly used, और इनको बार बार यूज किया जाता है। These plans continuously guide the managers, और ये प्लान कंटिन्यूअसली मैनेजर्स को गाइड करते रहते हैं। एक बार बनाओ, बार बार यूज करो। क्या है इन प्लान के एग्जाम्पल क्या है भैया? कंपनी की कोई ऑब्जेक्टिव है, कोई स्ट्रेटजी है, कोई पॉलिसी है, प्रोसीजर है, मेथड है, रूल है, तो ये सब क्या हो जाएंगे? Single use plan. Objective, strategy, policy, procedure, method और रूल, ये सब क्या है? ये सब है स्टैंडिंग और रिपीटेडली यूज्ड प्लान। और अब आते हैं बच्चों सिंगल यूज और स्पेशल और एडहॉक प्लान्स पे। ऐसे प्लान जो हर प्रॉब्लम के लिए नए नए आए, है ना, एक प्रॉब्लम एक प्लान, अगली प्रॉब्लम अगला प्लान, अगली प्रॉब्लम अगला प्लान, प्रॉब्लम बदली प्लान बदला, ठीक है। दो क्या लिखा हुआ है, ऐसे एग्जाम्पल दो हैं, एक आपका बजट और एक आपका प्रोग्राम, एक आपका बजट और एक आपका प्रोग्राम। ये भी मैं आपको पढ़ाऊंगा, लेकिन अभी आप स्टैंडिंग और सिंगल यूज प्लान्स समझ लें तो अच्छा है, ठीक है। फटाफट से दोनों का डिफरेंस भी अगले चार्ट में है, तो वो भी जरा एक बार गौर फरमा लेते हैं। चलो बच्चों देखो, ये आपका आ गया, ये आपका आ गया ना स्टैंडिंग और सिंगल यूज प्लान का एक बढ़िया सा डिफरेंस, डिफरेंशिएशन, ठीक है। देखो लिखा हुआ है standing plans they are formed for long period. Long period मतलब लंबे समय के लिए इनको बनाया जाता है बच्चों, ठीक है, लंबे समय के लिए बनाते हैं। और they are formed for a shorter period, ये थोड़े कम लंबे समय के लिए होता है, थोड़े छोटे पीरियड के लिए होता है, थोड़े छोटे समय के लिए होता है, ठीक है। अच्छा, स्कोप पे देख लेते हैं जरा, स्कोप पे देख लेते हैं। They have a wide scope, ठीक है, इनका स्कोप थोड़ा बड़ा है, ये ऑर्गेनाइजेशन में हर जगह एडजस्ट हो जाते हैं। और इन्वॉल्व द होल ऑर्गेनाइजेशन, जैसा कि मैंने आपको बताया, ठीक है, अपने स्कोप में वो पूरी ऑर्गेनाइजेशन को समाहित कर लेते हैं। और यहाँ पे they have a narrow scope and they are formulated for a specific project, assignment और सिचुएशन। और इनका स्कोप, सिंगल यूज प्लान का स्कोप थोड़ा कम होता है और ये स्पेसिफिक एक प्रोजेक्ट, एक असाइनमेंट और एक सिचुएशन के लिए बनाए जाते हैं। फिर आते हैं बच्चों फ्रीक्वेंसी ऑफ यूज, किस पे आते हैं?
फ्रीक्वेंसी ऑफ यूज। भैया स्टैंडिंग प्लान लंबे समय तक चलेंगे तो इनकी फ्रीक्वेंसी थोड़ी ज्यादा है, इनको थोड़ा ज्यादा यूज करोगे, ठीक है। और सिंगल यूज प्लान की ये इनको कहते हैं one time plan, ad hoc plan. तो भैया ये ज्यादा लंबे समय तक नहीं चलते हैं, ये सिर्फ एक बार चलते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया। एग्जाम्पल अगेन वही रिपीटेड है, policy, procedure, method, rule etcetera. और यहां पे भी एग्जाम्पल रिपीटेड है, ऑब्जेक्टिव, बजट और प्रोग्राम। समझ गए भाई? तो आपको टाइप्स ऑफ प्लान भी बच्चों क्लियर हो गया होगा। भैया दो तरीके के प्लान होते हैं, स्टैंडिंग और सिंगल यूज, ठीक। आहा, अब ये बढ़िया मेरा फेवरेट टॉपिक आता है, मेरा फेवरेट टॉपिक है यहां से मेरा और सीबीएसई बोर्ड का और एनटीए का फेवरेट टॉपिक, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इस वजह से नहीं कह रहा हूं क्योंकि ये बहुत बार आया है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इस वजह से कह रहा हूं क्योंकि ये जब जब आया है बच्चों को कंफ्यूज करके गया है, आप समझ रहे हो, ठीक है। 100 में से 40-50 बच्चे इसके क्वेश्चन गलत कर देंगे क्योंकि वो इतने सारे टर्म्स में क्या हो जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। आपको आज ऐसी ऐसी आपको ट्रिक बताऊंगा, ऐसा आपको मजा आएगा पढ़ने में कि आप आज के बाद ये objective, strategy, rule, procedure, plan, programme, budget में कभी जिंदगी में कंफ्यूज नहीं होगे। तो शुरू करते हैं ऑब्जेक्टिव से। भैया ऑब्जेक्टिव क्या होता है? ऑब्जेक्टिव मतलब ये होता है कि कहां जाना है। देखो, this is the first step in planning the action plan of the organisation. Objective are the basics of every company. Her company की बेसिक क्या है? ऑब्जेक्टिव। सबसे पहले आप क्या तय करोगे? Objective and the desired objective result that the company plans on achieving. तो सबसे पहला क्या हो गया बच्चों? ऑब्जेक्टिव। और, और, और ऑब्जेक्टिव का क्या मतलब हुआ? डिजायर्ड रिजल्ट, ठीक है। तो सबसे पहला आ गया आपका ऑब्जेक्टिव। फिर आते हैं स्ट्रेटजी। अब आपने एक बार, अब ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो, ये दिमाग अपने मन में बैठा लो। आपने एक बार ऑब्जेक्टिव तय कर लिया, अब आप क्या बनाओगे? स्ट्रेटजी तो बनाओगे। अब आपको क्या आपको रूल बनाना है? नहीं, रूल तो बाद में बना सकते हैं। पॉलिसी चाहिए बाद में बन जाएगी, प्रोसीजर बाद में। सबसे पहले उस ऑब्जेक्टिव को अचीव करने की स्ट्रेटजी, स्ट्रेटजी ही तो बनेगी। भैया एक बात बताओ, इंडिया और न्यूजीलैंड का मैच हो रहा है, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का मैच हो रहा है, ठीक है, विराट कोहली और ये सब कैप्टन है, रोहित शर्मा वगैरह। अब मेरे को एक बात बताओ, इनका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? मैच को जीतना। और अब ये देखा होगा सारे प्लेयर ऐसे करके ना वो करते हैं, स्ट्रेटजी बनाते हैं कि अगर टॉस जीते तो क्या करेंगे, टॉस हारे तो क्या करेंगे, पहली बैटिंग गए तो क्या करेंगे, बारिश हो गई तो क्या करेंगे, पिच कैसी है। तो बेटा ऑब्जेक्टिव क्या है? मैच जीतना। और स्ट्रेटजी क्या है? ऑब्जेक्टिव के हिसाब से स्ट्रेटजी जो है बच्चों वो चेंज होती रहती है। क्लियर हो गया? एग्जाम्पल आपके सामने है, तो स्ट्रेटजी आपकी बदल गई।
तो स्ट्रेटजी क्या है? स्ट्रेटजी नेक्स्ट स्टेप है दैट फॉलोज ऑब्जेक्टिव, ठीक है। स्ट्रेटजी में हम क्या-क्या ध्यान देते हैं? हम देते हैं अपने लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव पे ध्यान, हम देते हैं अपने कोर्स ऑफ एक्शन पे ध्यान, और हम देते हैं अपने रिसोर्सेज को एलोकेशन का ध्यान। क्या देते हैं? रिसोर्सेज पे एलोकेशन का ध्यान देते हैं, ठीक है, कोर्स ऑफ एक्शन का ध्यान देते हैं और लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव्स का भी ध्यान दे देते हैं। बहुत अच्छी बात है भैया, हमें स्ट्रेटजी पता लग गया कि स्ट्रेटजी क्या होता है। ऑब्जेक्टिव को पूरा करने के लिए बनाया बनाया जाने वाला प्लान, उसको हम कहते हैं स्ट्रेटजी। बहुत बढ़िया। अब देखते हैं अगला क्या है। अगला है भाई साहब पॉलिसी। क्या है? पॉलिसी। अब ये पॉलिसी क्या होती है? पॉलिसी बेटा जनरल स्टेटमेंट्स होते हैं, और पॉलिसी ये कहती है, मैं कहता हूं कि मेरी पॉलिसी है कि जो मैंने स्ट्रेटजी बनाई थी वो मैं कभी तोड़ूंगा नहीं। मेरे उसूल इतने पक्के हैं कि जो स्ट्रेटजी मैंने बना दी अपने ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए वो मैं कभी तोड़ूंगा नहीं, ये मेरी अपनी पॉलिसी है। समझ पा रहे हो? तो पॉलिसी से पहले स्ट्रेटजी और स्ट्रेटजी के बाद, स्ट्रेटजी से पहले ऑब्जेक्टिव आता है। तो पॉलिसी क्या होता है? पॉलिसी जेनरिक स्टेटमेंट होते हैं जो अपनी ऑर्गेनाइजेशन की सारी एनर्जी, सारी की सारी एनर्जी कहां लगाते हैं? टुवर्ड्स अ पर्टिकुलर स्ट्रेटजी। अब जरा इसको लिख देते हैं, ठीक है। क्या लिखेंगे? सबसे पहले क्या आता है? सबसे पहले आता है बच्चों ऑब्जेक्टिव। ऑब्जेक्टिव को क्या, ऑब्जेक्टिव के बाद क्या आता है? स्ट्रेटजी। स्ट्रेटजी के बाद क्या आता है? पॉलिसी। और बच्चों पॉलिसी के बाद क्या आता है? प्रोसीजर, ठीक है ना, प्रोसीजर। अब आप पूछेंगे सर ये प्रोसीजर क्या होता है? बच्चों देखो, आपने पॉलिसी बना ली कि मैं अपनी पॉलिसी को कभी तोड़ूंगा नहीं। प्रोसीजर नेक्स्ट तरह का प्लान होता है। प्रोसीजर ये बताता है कि भैया ग्रुप ऑफ एक्टिविटीज को कैसे कैसे पूरा करोगे, क्या प्रोसीजर है इस काम को करने का। जैसे मैंने कहा कि मुझे एक डिश बनानी है, तो डिश के इंग्रेडिएंट भी आ गए, डिश के इंग्रेडिएंट भी आ गए, मेरी पॉलिसी भी बन गई, मेरी स्ट्रेटजी भी बन गई। अब मेरे को ये बताओ कि पहले बर्तन में क्या जाएगा, पहले तेल जाएगा, प्याज जाएगा, जीरा जाएगा, क्या जाएगा, है ना। प्रोसीजर बताओ भाई, डिश बनाने का प्रोसीजर बताओ, पहले क्या डालें फिर उसके बाद क्या, है ना। तो ये सारी चीजें procedure. Procedure are the next type of plan, बहुत अच्छी बात है। They are a step wise guide for the routine to carry out the activities. ये क्या है? स्टेप वाइज गाइड। भैया टर्म याद कर लो बच्चों, एमसीक्यू में पूछा जाए टर्म याद कर लो, क्या टर्म है? स्टेप वाइज गाइड, ठीक है, स्टेप वाइज, ये देखो लिखा हुआ है, to be followed by all the employees so the activities can be fulfilled. भैया स्टेप वाइज ध्यान कर लो, जैसे ही स्टेप वाइज अब आए तो आपको पता चल जाना चाहिए कि यहां पे प्रोसीजर की बात हो रही है। बहुत बढ़िया, आगे देखते हैं, आगे आता है रूल्स।
ठीक है बच्चों, आगे आता है रूल्स। अब आपने ऑब्जेक्टिव बना लिए, आपने आपने ऑब्जेक्टिव बना लिए, आपने स्ट्रेटजी बना ली, आपने पॉलिसी बना ली, आपने प्रोसीजर बना लिया। अब आप क्या बनाओगे? अब आप बनाओगे अपनी कंपनी के लिए नियम, कायदे, कानून, रूल्स। ठीक है, तो ये हो गया बच्चों रूल। अब ये रूल क्या होता है? रूल मतलब वो होते हैं एक ऐसे ऐसी स्टेटमेंट जो बताते हैं क्या करना है और क्या नहीं करना है। ठीक है, तो मेरा ऐसा मानना है ये जानने से ज्यादा जरूरी है क्या करना है, आपको ये जानना चाहिए कि क्या नहीं करना है। ठीक है, क्या करना है वो तो पता है, क्या नहीं करना है अगर इसका ज्ञान हो गया तो आपका काम हो जाएगा। और रूल्स में कोई फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती है। स्कूल आठ बजे जाना है तो जाना है, अगर आठ से लेट हुए तो आपको फाइन या पनिशमेंट पड़ेगा। रूल्स में कोई ढिलाई नहीं दी जाती है। तो भैया प्रोसीजर के बाद बनेंगे रूल, और रूल के बाद आते हैं बच्चों मेथड। मेथड मतलब इस काम को करने का सबसे अच्छा तरीका, इस प्रोसीजर को निभाने का सबसे अच्छा तरीका। देखो लिखा हुआ है मेथड्स are the ways, तरीका, वेज का मतलब क्या, तरीका, in which specific task of a procedure must be performed, कि भाई प्रोसीजर के जो टास्क हैं उनको हम परफॉर्म कर ले जाएं, that is known as methods. ठीक है, तो भैया ऑब्जेक्टिव, स्ट्रेटजी, फिर आता है आपका पॉलिसी, पॉलिसी के बाद प्रोसीजर, प्रोसीजर के बाद रूल, और रूल के बाद लास्ट में क्या आता है, मेथड। ठीक है, objective, strategy, policy, procedure, rule और मेथड। फटाफट आपको याद हो गया होगा ये जो पूरा कंसेप्ट मैंने आपको बताया। अब आइंदा अगर कोई भी क्वेश्चन आया इन छह पॉइंट से तो गलत नहीं करने का, अब बिल्कुल भी कंफ्यूजन आपको नहीं होगी क्योंकि मैंने आपको सबके कीवर्ड बता दिए हैं, तो ध्यान से समझिए। ठीक है, लास्ट टॉपिक हमारे इस पूरे चैप्टर का जो कि है आ, सिंग, आपके सिंगल यूज प्लान के दो कंपोनेंट। दो कंपोनेंट कौन कौन से हैं फटाफट से देख लेते हैं। सबसे पहला आता है बच्चों बजट। भैया बजट क्या होता है ये तो आप जानते ही होंगे। ठीक है, हमारी कंट्री का बजट होता है, हमारे स्कूल कॉलेज का बजट होता है, यहां तक कि हम अपने घर में भी बजट बनाते हैं कि कितना खर्चा करना है। तो बजट मतलब क्या चीज होती है? बजट बेटा एक्सपेक्टेड रिजल्ट होता है। देखो स्टेटमेंट ऑफ एक्सपेक्टेड रिजल्ट, मेरा बजट कितना है, पैसों की बात नहीं हो रही है, पैसा तो है ही है, वो तो बजट कहते ही कहते हैं कि मेरा बजट सौ रुपए है शर्ट खरीदने के लिए, सौ रुपए तो बहुत कम है तो शर्ट नहीं आएगी, बहुत अच्छी बात है। तो ये हो गया आपका बजट, वो तो पैसों का बजट है। अब आते हैं यहां पे बजट में, बजट एक स्टेटमेंट है, बजट एक स्टैंडर्ड है, ठीक है। Managers expect from the company कि भैया कंपनी इतना अचीव करके देगी। Budgets are also a quantitative statement, so they are expressed in numerical terms. क्योंकि बजट में क्या आता है, न्यूमेरिकल टर्म्स आते हैं, पैसा बताओ, ठीक है, समय बताओ, ठीक है। बजट किसी भी चीज का हो सकता है, बजट आपका प्रॉफिट का हो सकता है, रॉ मटेरियल का हो सकता है, बजट आपका सेल का हो सकता है, हर चीज का बजट आप तय कर सकते हो, ठीक है। और लास्ट टॉपिक का लास्ट पॉइंट जो कि है प्रोग्राम। अब प्रोग्राम आपको बड़ी आसान भाषा में समझा देता हूं। प्रोग्राम, अरे आज का क्या प्रोग्राम है, अरे आज भाई आज का खाने पीने का क्या प्रोग्राम है, तो खाने पीने का प्रोग्राम पूछा जा रहा है, इसका मतलब कि क्या प्रोग्राम है, कैसे कैसे एग्जीक्यूट करना है, कैसे कैसे जो घूमने फिरने का प्रोजेक्ट हम आज लेके आए हैं उसको क्या कैसे कैसे अचीव होगा, क्या प्रोग्राम है। पूछते ना आम भाषा में हम लोग रोज पूछते ना एक दूसरे से कि भैया आज का क्या प्रोग्राम है। तो a program is a single used plan containing detailed statement about project. Project के बारे में बनता है प्रोग्राम। प्रोजेक्ट को अचीव करने के लिए आप बनाते हो प्रोग्राम। प्रोजेक्ट क्या है? शादी में जाना। प्रोग्राम क्या है? कैसे जाएंगे, क्या पहनेंगे, कब निकलना है, कब वापस आना है, ये क्या है? ये बच्चों प्रोग्राम है, ठीक है। जैसे कि एक एग्जांपल भी नीचे लिखा हुआ है, cleanly cleanliness program in the organisation. आपके ऑर्गेनाइजेशन में साफ सफाई कराने के लिए एक प्रोग्राम का आयोजन किया जाता है। स्वच्छ भारत अभियान भी आपने सुना होगा। अभियान तो एक अलग चीज हो गई, प्रोग्राम एक अलग चीज हो गई। तो बच्चों बजट और प्रोग्राम आई होप कि आपको भी समझ में आ गया होगा। रिपीट कर दे रहा हूं, सबसे पहले होता है ऑब्जेक्टिव, फिर होता है स्ट्रेटजी, स्ट्रेटजी के लिए बनाते हैं पॉलिसी, पॉलिसी के लिए बनाते हैं प्रोसीजर, फिर बनाते हैं रूल, और रूल के बाद क्या बनाते हैं, रूल के बाद बनाते हैं मेथड। तो छह चीजें वो और दो चीजें ये, बजट और प्रोग्राम। तो ये आपको पूरी तरीके से याद हो गया होगा। स्टैंडिंग और सिंगल यूज प्लान की बात भी एक बार रिवाइज कर लेते हैं, जरा 30 सेकंड में रिवाइज कर लेते हैं। स्टैंडिंग प्लान वो प्लान होते हैं जो एक बार बनाओ और लंबा समय तक उनका फायदा मिलता रहता है। सिंगल यूज प्लान हर प्रॉब्लम के लिए अलग अलग बनाने पड़ते हैं, ठीक है। और इससे पहले हमने इंपॉर्टेंस, लिमिटेशंस, फीचर्स और प्रोसेस ऑफ प्लानिंग पढ़ा है। तो ये पूरा प्लानिंग का चैप्टर मेरी तरफ से खत्म होता है आज। और कोशिश की कि वन शॉट रिवीजन, मतलब कम से कम समय में आपको ज्यादा से ज्यादा रिवीजन CUET के लिए करवा दिया जाए। तो थैंक यू वेरी मच दोस्तों। इसी तरीके से हमारे वीडियो के साथ, हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें, सपोर्ट करते रहें। मेरा कंटिन्यूअस प्रयास ये है कि मैं आपको business studies one shot revision में खत्म करवा दूं, ताकि आप जब CUET के पेपर में जाओ तो आपको ये क्लासेस का पढ़ा हुआ याद रहे और आप अच्छा परफॉर्म कर पाओ और एक अच्छे यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले पाओ। चलो ऑल द बेस्ट, आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अपनी नेक्स्ट सेशन में, नेक्स्ट क्लास में। चलो गुड बाय बाय।